अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स व्यूअर्स तो आज की वीडियो में हम आपके लिए रिव्यू लेकर आए Toyota Corolla 2011 मॉडल का। ये बेसिकली नाइन जनरेशन Toyota Corolla है जो कि पाकिस्तान में 2009 में लॉन्च की गई थी, 2008 में वर्ल्ड वाइड में आ गई। इस वीडियो में मैं आपको इस गाड़ी की कंप्लीट डिटेल दूंगा, किस इंजन में आती, कौन कौन से वेरिएंट्स पाकिस्तान में इस गाड़ी के लॉन्च किए गए थे, और तो एक्जैक्टली प्राइस बता दूंगा कि कौन कौन से प्राइस में ये वाली गाड़ी आपको प्रोवाइड की जाती पाकिस्तान में। कंप्लीट डिटेल वीडियो में मिलेगी, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक कर ले। चलिए जी रिव्यू शुरू करते हैं। व्यूअर्स आप गाड़ी का रिव्यू शुरू करते हैं तो ये वाली गाड़ी पाकिस्तान में 2009 में लॉन्च की गई थी, 2008 में वर्ल्ड वाइड में आ गई थी। इस गाड़ी में पाकिस्तानी जो कि वेरिएंट्स लॉन्च किए गए थे 1300 सीसी, 1600 सीसी और 1800 सीसी वेरिएंट्स में लॉन्च की गई थी। 1600 और 1800 सीसी में आपको ऑटो भी मिल जाता था।
1300 सीसी में आपको दो वेरिएंट्स मिल जाते थे जिसमें XLI और GLI variant मिलता था। GLI variant में बेसिकली आपको एडजस्टेबल मिरर्स मिल जाते थे और साथ आपको ऑटो विंडोज़ मिलती थी। ये वेरिएंट आपको GLI show हो रहा है।
इस गाड़ी के हम लोग इंजन की तरफ आ जाए तो इस गाड़ी में आपको 1300 सीसी का VVDI engine मिलेगा, 74 हॉर्स पावर प्रोड्यूस करते हैं। वाली गाड़ी 150 NM of torque produce करती है। इस गाड़ी की जो फ्यूल एवरेज है वो तकरीबन 15 से 16 किलोमीटर की है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो इस गाड़ी की 55 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी इस गाड़ी में दी जाती है।
और व्यूअर्स मैं आपको ये भी बताता चलूँ, पाकिस्तान में जब इस गाड़ी को 2009 में लॉन्च किया गया था काफ़ी सारे इंजन ऑप्शंस भी लेकर आए थे और एवरेज को भी बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ कर दिया था। और ये वाली गाड़ी बेस्ट कंफर्टेबल सिडान उस वक्त मानी जा रही थी। ये वाली गाड़ी सिर्फ वर्ल्ड वाइड में ही नहीं सिर्फ बिकी, ये वाली गाड़ी पाकिस्तान में भी बेस्ट सेलिंग सिडान रही थी उस वक्त।
फ्रंट पे आप देखते हैं तो फ्रंट पे आपको फॉग लैंप्स भी मिल जाते हैं। हेलोजन में आपको बल्ब मिलेगा जो कि एलईडी बल्ब आपको इसमें नहीं दिया जाता है। यहाँ पे हेलोजन बल्ब मिल जाता है, पार्किंग लाइट मिल जाती है, टर्न सिग्नल्स भी हेलोजन में मिल जाते हैं। फ्रंट पे आपको क्रोम का यूज़ किया हुआ कहीं भी नज़र नहीं आता। इस गाड़ी में फ्रंट पे क्रोम नहीं मिलेगा। Toyota Corolla में उस वक्त आपको क्रोम की कोई भी फिनिश नहीं मिलती थी, लेकिन अब जो न्यू Toyota Corolla उसमें आपको क्रोम की फिनिश मिल जाती है जो कि टेन जनरेशन Toyota Corolla है। यहाँ पे देखते हैं तो आपको एक एलईडी लाइट नज़र आती है, लेकिन ये आफ्टर मार्केट मॉडिफिकेशन की गई है। ये वाली आपको एलईडी लाइट यहाँ पे नज़र आती है। फॉग लैंप्स आपको भी मिल जाएगी इस गाड़ी में, ये आपको कंपनी फिटेड मिल जाते हैं। यहाँ पे भी आपको जहाँ पे आपको इंजन के लिए ग्रिल दी जाती है, ये भी आपको ओपन दी गई ताकि इंजन की एग्जर्शन हो सके। ये भी आपको ब्लैक कलर में मिलेगी। गाड़ी की हम लोग साइड प्रोफाइल की तरफ आ जाए तो साइड प्रोफाइल जैसे कि आप देख सकते हैं इस गाड़ी की एक लॉन्ग व्हील बेस सिडान लगती है और बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त सिडान है ये Toyota Corolla। ये जब उस वक्त पाकिस्तान में लॉन्च की गई थी उस वक्त ये वाली गाड़ी पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा सेल हुई थी। न्यू Corolla भी पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा सेल हुई है और बेस्ट सेलिंग सिडान पाकिस्तान की रही है उस वक्त भी और अभी भी। ये वाली सिडान भी बहुत ज़्यादा बेस्ट सेलिंग में रहती है। इस गाड़ी की अगर हम लोग टाई साइज़ की तरफ आ जाए तो आपको यहाँ पे 195 टाई साइज़ मिल जाएगा, 15 इंच के अलॉय व्हील्स मिलेंगे जो कि 1.8 लीटर वेरिएंट वहाँ पे आपको अलॉय व्हील्स मिल जाते हैं। इसमें आपको व्हील कैप के साथ अलॉय व्हील्स दिए जाते हैं। साइड मिरर की तरफ आ जाए तो साइड मिरर आपको इसमें रिट्रैक्टेबल नहीं मिलेगा। 1.8 लीटर SR variant में आपको रिट्रैक्टेबल साइड मिरर्स मिल जाएगी। यहाँ पे आपको एडजस्टेबल ऑप्शन के साथ साइड मिरर्स मिलते हैं और टर्न सिग्नल आपको हेलोजन में मिल जाते हैं। कीलेस एंट्री तो उस वक्त इस गाड़ी में नहीं दी जाती थी किसी भी वेरिएंट में। अब हम लोग गाड़ी की रेयर साइड पे आ गए तो रेयर पे आपको एलईडी टेल लैंप्स इसमें लगाए गए, लेकिन ये आफ्टर मार्केट लगाए गए, नहीं तो इसमें आपको हेलोजन में ही टेल लैंप्स मिल जाते हैं। जैसे कि यहाँ पे टेल लैंप्स आपको हेलोजन में मिलेंगे, हेलोजन इंडिकेटर मिलते हैं जो कि टर्न सिग्नल्स गाड़ी में दिए जाते हैं। इसमें आपको आफ्टर मार्केट कंप्लीट मॉडिफिकेशन की गई लाइट्स में। यहाँ पे देखते हैं तो यहाँ पे रिफ्लेक्टर्स इस गाड़ी में दिए जाते हैं, लेकिन आपको यहाँ पे रिफ्लेक्टर इसमें नहीं लगाई गई, इसमें रिफ्लेक्टर को हटा के इसमें लाइट लगा दी गई है, ये भी आफ्टर मार्केट लगाई गई। अब आप देखेंगे कि इसमें 1600 और अल्टिस की बेजिंग क्यों मिल रही है। इस गाड़ी में ये आफ्टर मार्केट लगाई गई, नहीं तो इस गाड़ी में जो कि 1600 सीसी ये वाला वेरिएंट नहीं, ये है 1.3 लीटर वेरिएंट, 1300 सीसी अल्टिस इसमें 1.6 में आता था और 1.8 में अल्टिस वेरिएंट आता, लेकिन ये वो ये तो जैसे कि मैं गाड़ी के अब इंटीरियर पे आया तो इंटीरियर आप गाड़ी का देख सकते हैं कुछ इस तरह से लग्जरी बनाया गया है।
GLI variant है।
यहाँ पे आपको लाइट्स मिल जाएगी जो कि रूम लाइट्स इस गाड़ी में आफ्टर मार्केट लगाई गई है। यहाँ पे स्पेस देख सकते हैं, सीट को बिल्कुल रेयर पे किया हुआ है तो यहाँ पे लेग स्पेस भी बहुत ज़्यादा अच्छी दी गई। रूम स्पेस इस गाड़ी की बहुत ज़्यादा अच्छी है, न्यू कोरोला में भी अच्छी है, इस कोरोला में भी। यहाँ पे एलईडी लाइट्स इसमें लगाई गई है, फ्रंट पे भी एलईडी लाइट्स लगाई गई है। फ्रंट पे जाते हैं वहाँ पे फ्रंट के फीचर्स की बात करते हैं। गाड़ी के इंटीरियर पे आए तो इंटीरियर इस गाड़ी का जैसे कि आप देख सकते हैं एक बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त फिनिश में बनाया हुआ है। सबसे पहले स्पीडोमीटर की तरफ आते हैं तो यहाँ पे आपको आरपीएम मीटर मिलेगा, हीटिंग गेज मिल जाएगी और साथ आपको फ्यूल गेज मिल जाता है। 240 किलोमीटर पर आवर का स्पीडोमीटर मिलता है। ओडोमीटर के कंप्लीट कंट्रोल्स यहाँ पे दिए जाते हैं। टर्न सिग्नल्स वगैरह जो कि कंट्रोल्स गाड़ी के होते हैं कंप्लीट यहाँ पे मिल जाते हैं। और इस तरफ देखते हैं तो यहाँ पे फोग लाइट्स के बटन मिल जाएंगे, मिरर की एडजस्टेबल ऑप्शन मिल जाएगी। इस तरफ आ जाए तो डोर साइड पे आपको यहाँ पे ऑटो में विंडोज़ मिल जाएगी, इलेक्ट्रॉनिक विंडोज़ इस तरफ मिलेगी, सेंट्रल लॉकिंग ऑप्शन भी आपको इस गाड़ी में इस तरफ दी जाती है। यहाँ पे हुड कंट्रोल मिल जाएगा, यानी कि इस गाड़ी के हुड को ओपन करने की ऑप्शन मिल जाती है। गाड़ी को मैं कुछ स्टार्ट करता हूँ तो जैसा कि आप देख सकते हैं पहली सेल्फ के अंदर ये वाली गाड़ी स्टार्ट हुई है। यहाँ पे देख सकते हैं अभी गाड़ी 12 किलोमीटर की एवरेज दे रही है, 71,988 किलोमीटर ये वाली गाड़ी चली हुई है। सेंटर कंसोल की तरफ आ जाए तो सेंटर कंसोल आप देख सकते हैं यहाँ पे दो एयरवेंट्स मिल जाते हैं, हेजल लाइट बटन मिल जाता है। यहाँ पे एंड्रॉइड पैनल भी इस गाड़ी में दिया जाता है, लेकिन ये वाला एंड्रॉइड पैनल आफ्टर मार्केट लगाया गया, ये ओरिजिनल एंड्रॉइड पैनल इस गाड़ी का नहीं है। बाकी इसमें ऐप्स वगैरह में जाएगी तो यहाँ पे यूट्यूब कनेक्टिविटी, एंड्रॉइड पैनल है तो यहाँ पे कंप्लीट ऑप्शंस आपको दी जाएगी, स्टीयरिंग व्हील की वगैरह जो ऑप्शन होती गाड़ी की, एंड्रॉइड पैनल है तो यहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। और ये वाली गाड़ी में बेसिकली आपको यहाँ पे बताऊँ, अगर आप गाड़ी को ड्राइव करेंगे तो यहाँ पे ज़ीरो किलोमीटर पर आवर का स्पीडोमीटर आ रहा है, यानी कि गाड़ी में डिजिटल स्पीडोमीटर भी आपको शो हो रहा होगा। यहाँ पे मैनुअल कंट्रोल, क्लाइमेट कंट्रोल मिल जाते हैं। इस तरफ देखते तो लाइटर मिल जाते हैं। इस तरफ आपको एस्टे बॉक्स मिल जाता है, 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन मिलता है। आपको गाड़ी का मैं रिवर्स गियर लगा के दिखा देता हूँ उसका जो कि रिवर्स कैमरे, जैसे कि आप देख सकते हैं रिवर्स कैमरा। गाड़ी का मैंने रिवर्स गियर लगाया तो ऑटोमेटिक गाड़ी लॉक हो गई, क्योंकि गाड़ी में सिस्टम लगाया गया कि गाड़ी का जैसे ही गियर लगेगा तो ऑटोमेटिक गाड़ी लॉक हो जाएगी। तो इस तरह का कि इसमें ये फीचर भी दिया जाता है, ये दिया जाता नहीं, ये आफ्टर मार्केट लगाया गया है। इस तरफ देखते हैं तो यहाँ पे दो डैशबोर्ड मिल जाएगी, यानी कि ग्लव बॉक्स इसमें दो मिल जाते हैं Toyota Corolla में।
और इस तरफ आ जाए तो यहाँ पे हैंड ब्रेक इस तरफ मिल जाती है, टू कप होल्डर्स इस तरफ मिल जाते हैं। इस तरफ देखते हैं तो आर्मरेस्ट मिलेगा, आर्मरेस्ट में आपको कंपार्टमेंट भी मिल जाता है। फोर डोर्स में आपको फोर स्पीकर्स दिए जाते हैं, साथ आपको रियर साइड पे भी एक स्पीकर मिल जाते हैं। वैनिटी मिरर्स इस तरफ मिल जाते हैं। और इस गाड़ी के अगर हम लोग पाकिस्तान में प्राइस की तरफ आ जाए तो पाकिस्तान में ये वाली गाड़ी तकरीबन 20 से 22 लाख रुपए में आती है 2011 मॉडल। ये आपको जो मॉडल मैंने दिखाया ये है 2011 मॉडल, तो पाकिस्तान में ये वाली गाड़ी तकरीबन 20 से 22 लाख रुपए में मिलती है।
उस लिहाज से तो पाकिस्तान में इस गाड़ी की कीमत तो बहुत ज़्यादा है, क्योंकि 22 लाख के अंदर पहले तो बहुत ज़्यादा अच्छी कंडीशन में गाड़ियाँ मिल जाती थी और कभी तो ऐसा होता था कि ज़ीरो मीटर में भी गाड़ियाँ मिल जाती थी, लेकिन आज के वक्तों में ये वाली गाड़ी 20 से 22 लाख रुपए में ज़ीरो मीटर में नहीं मिलती। इसकी जो नई कीमत है वो पचासी लाख रुपये तकरीबन पहुँच चुकी है। तो जो लोग नई गाड़ी नहीं बाय कर सकते तो उन लोगों के लिए कोरोला की टेंथ जनरेशन बहुत ज़्यादा बेस्ट है। अगर आज की डेट में भी वो लोग ये वाली गाड़ी को बाय करते हैं, यानी कि इस जनरेशन की किसी भी मॉडल को बाय करते हैं तो उनके लिए बहुत ज़्यादा, क्योंकि अगर आप नई जनरेशन की भी Toyota Corolla को लेने जाते हैं तो वहाँ पे भी आपको इतने ज़्यादा फीचर्स नहीं मिलते, सेम टू सेम यही फीचर्स मिलते हैं, लेकिन कुछ बस ज़्यादा फीचर्स कर दिए गए, लेकिन उसमें भी यही फीचर्स आपको दिए जाते हैं। तो ये वाली गाड़ी उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा बेस्ट है जो कि बीस से बाईस लाख रुपए की रेंज में कोई गाड़ी बाय करना चाह रहे हैं।
तो ये थी आज की वीडियो। अगर आपको ये वाली वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर ले। मिलते हैं आपको किसी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।